के जी अफ का पूरा नाम कोलार गोल्ड फिल्ड्स है और फिल्म में इसके दूसरे अध्याय का नाम के जी अफ चैप्टर टू रखा गया है यस यानी रोकी भाई को जिन्होंने हिंदी में आवाज दी है उनका नाम सचींग गोले है आप उनकी एक जनक यहाँ देख सकते हो के जी अफ चैप्टर टू के डारेक्टर परसांत नील सर ने कोलार गोल्ड फिल्ड्स में सोने की खानों को दिखाने के लिए हाई-टेक टेकनोलोजी के साथ-साथ वी एफेक्स यूज किये थे लीड काश्ट के अलावा इस फिल्म में 800 से ज़्यादा जूनियर आर्टिस्ट को लिया गया जितने आप यहाँ देख रहे हो बाकि इतने आर्टिस्ट को बाहुवली और बाहुवली टू में भी हायर नहीं किया गया था इतना ही नहीं जादतार फिल्मेकर्स, अबजेक्ट मॉडलिंग और कॉपी पेश से ही लोगों की भीड को मूवी में दिखाते हैं एरी एलेक्सा SXT जैसी हाई डेफिलेशन कैमरे को सिनेमेटोग्राफर भुवन गोंडा ने कंधे पर रखकर सारे एक्शन सीन सूट किये थे ताकि सौल्ट परफेक्टली लिया जा सके इतना ही नहीं इस एक कैमरी का वजन ही 40 किलोग्राम है वैसे इस फिल्म में 150 से ज़्यादा कैमरे यूज हुए है जिन्हें डिफरेंट डिफरेंट एंगल दिखाने के लिए इस्तमाल किया गया था मैं आपको बता दू कि भुवन गोंडा सर डेक्टर साथ के पसंदीदा सिनेमेटोग्राफर है उन्होंने केज एक चेप्टर वन को बनाया था इसके अलावा परभास के साथ उनकी अगली फिल्म सालार में भी फुवन गोंडा ही सिनेमेटोग्राफर है फिल्म के कोस्ट्यूम डिजाइनर नवीन सेटी है इनके अलावा योगी जी राज भी थे आप उन्हें और उनकी टीम को कलाकारों को कॉस्ट्यूम पहनाते वे देख रहे हो यहां उनके द्वारा अधिरा यानि संजदद को तयार किया जा रहा है मैं आपको बता दू कि उनके सूट का वजन यानि अधिरा के सूट का वजन ही 25 किलो गराम था जिसमें लेदर, कॉटन, जूट, इत्यादी यूज किये गए है उस कपड़े को बनाने में स्रीनीदी सेटी और यस का कॉस्ट्यूम डिजाइन सानिया सरधारिया ने किया है उन्होंने लीट कास्ट को मॉडरन और रेट्रो लुक बखुवी और पूरे परफेक्शन के स्याद दिया था तबी तो इस फिल्म के लुक से लेकर स्टाइल तक फेमस को गए है वैसे तो फिल्मों में कार चेजिंग सिक्वेंस को बी एफेक्श स्टूडियो में ही सूट करके दिखाया जाता है बट इस फिल्म में और जिनिलीटी का पूरा ध्यान रखा गया था यहाँ पर आप जिसकार को देख रहे हो जिसमें की रौकी रीना को बचाने जाता है दरसल यह फोड मुस्तांग 1969 है जो की काफी महंगी कार है मुक्यता के जीएफ चेप्टर टू फिल्म की सूटिंग कोलार गोल्ड फिल्स के अलावा बैंगलूरू, हैदराबाद और मैसूर में सूट क्या गया है जिसके बारे में आप आगे जानोगे वचे तो मुवी में कोलार गोल्ड फिल्स के कुछ ही डिस्टेंस पर रौकी का रॉयल प्लेस था बट असल में उनके घर को दिखाया जो गया है वह लोकेशन हैदराबाद के ताज फलक नुमा पैलेस का है बट फिल्म में हमें ये दोनों चीश एडिटिंग के जरिये एक साथ यानि अगल बगल में दिखाई गई थी मुवी का या सीन उस समय का है जब रौकी को देखकर लगता है कि वह अब सब कुछ हार चुका है बट वह इनायत अली से डील करने दुबई चला जाता है तो वहाँ जो बीच वाली लोकेशन पर यह वाली सुटिंग आप देख रहे हो वह एक्चुली इंडिया का ही लोकेशन है करनाटक के पाडुकेरे बीच के मलपे में इस वाले सिक्वेंस की सुटिंग हुई थी अब क्लायमिक्स के इस सीन को देखिए आपको क्या लगता है कि क्लायमिक्स बनाना कितना डिफिकल्ट होगा फिल्मेकर्स ने अपने टोटल बजट का 15 परसेंट हिस्सा प्लायमिक्स के लिए ही बचा कर रखा था यनि सिर्फ प्लायमिक्स पर ही 12 करोड रुपए खर्च कर दिये गए थे एंड लाश्ट वाला फाइटिंग सीन ने जहां पर अधीरा और रॉकी को लड़ते वे दिखाया गया है जो कि काफी दमदार फाइटिंग सीक्वेंस में से एक है तो इस जगह पर दोनों ने दमदार फाइटिंग तो करी है बट जानकर आपको अच्छा लगेगा कि इस एक्शन सीन के लिए ना तो यस और ना ही संजदत ने कोई डबल बॉड़ी इस्तमाल किया है यानि कि यहां कोई भी डबल बॉड़ी नहीं है ब्यूटी पेजेंट स्रीनीदी जी जिन्होंने इस फिल्म में रीना का किरदार निभाया है जो कि रॉकी की वाइफ रती है यहां उन्हें आप ब्याइंड दसीन में देख रहे हो वो अपने सौट को खुद से देख भी रही है और यह क्लिप होली का है वो और उनकी टीम यानि केजियब टीम ने इस साल सेट पर ही खोली खेला था उन्हें गुलाल लगे वे आप देख रहे हो और मैं आपको बता दू कि स्क्रीन दीजी इस फिल्म के लिए ऐसे दिखाया गया था यहाँ पर रौ की खतरनाक लुक में मिनिस्टर को मारने पहुसता है तो फिल्म में दिखाया जाने वाला यह सीन एक रियल लोकेशन का है यानि कि इसे वी एफिक्स इस्टूडियो में बनाया नहीं गया था बलकि यह लोकेशन मैसूर के इनफोसिस केमपस का है जो कि करनाटक में स्थित है इस जगा पर एक एफोर्टी सेवन की धेर लगी वी है और यहाँ पर कुछ पुराने जमाने की जीप और एमेसेटर कारे भी दीख जाएगी आप लोग को तो यह इसी सूटिंग लोकेशन का बीटीयस है यह एनफोसिस केमपस मैसूर का बाहरी एरिया है इस जगा हैंसम रोकी भाई का प्राइम मिनिस्टर रमीका सेंसे पहली मीटिंग होती है जिसका बीटीयस आप यहाँ देख रहे हो इस जगा पर रोकी रेट कलर के सूट में नजर आयते जो कि इंजीनों काफी ट्रेंड कर रहा है इस तरह के कॉस्ट्यूम इस तरह का आफ़िट आज कर लड़के खुब पसंद कर रहे हैं यहाँ वह काफी हैंसम लगे हैं तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ इनफोसिस कैमपस में सूर के अंदर का ही एरिया है पहले बाहर वाला एरिया जो आपको बहने आभी दिखाया और यह उसके अंदर का है यह काफी प्राइम लोकेशन है आप इस जगा को देख कर भी खुद समझ सकते हो आप लोग यह लोकेशन देख रहे हो असल में यह केजी अफ यानी कोलार गोल्ड फिल्स का लोकेशन है इसी जगा पर मूवी का 50% हिस्सा बना है यह करनाटक के कोलर में एसी एक असली जगा है यहाँ पर सच में सोनी की बहुत सारे ख़दाने थी कभी तो केजी अफ चेप्टर वन और केजी अफ चेप्टर टू की पूरी स्टोरी कोलार गोल्ड फिल्स में बनी सोने की ख़दाना पर आधारीत है यह लोकेशन बैंगलूर से लगबक 100 किलोमेटर की दूरी पर स्थित हैं केजी अफ चेप्टर टू का भी सेट यहीं है वैसे तो केजी अफ की स्टोरी काल्पनीक है लेकिन कहीं न कहीं इसे आप लोग रियल कोलार गोल्ड फिल्स से रिलेट कर पाऊगे साल 1981 की प्राइम मिनिश्टर रमिका सेन यस को इंडिया का सबसे खतरनाग क्रिमिनल बता कर उनके खिलाप डेथ वारेंट सिग्नेचर करती है लेकिन उससे पहले यस घरूरा को मार कर कोलार गोल्ड फिल्स के उपर अपना सामराज जिखरा कर लेता है और फिर कोलार गोल्ड फिल्स से निकलने वाले सोने को अपनी मन मर्जी कीमत पर वह बेचता है रियालिटी से भी आप लोगों को रूबरू करवाओं तो 1979, 1980 और 1981 में गोल्ड की रेट बहुत तेजी से बढ़ी थी 1902 में कोलार नामक इस जगह पर गोल्ड माइनिंग सुरूब वे थी माइनिंग के लिए बड़े-बड़े एक्क्विप मेंस लगाए गये थे उसमें ब्रीटीस की हुकुमत थी जिसे कि उन्होंने भारत में गोल्ड माइनिंग के लिए एक डैम बनवाया जिसे कावेरी डैम कहा जाता है तो इस डैम से काफी मात्रा में बिजली उत्पावन की जाती थी मैं आपको बता दूँ कि तब एसिया में कुछ ही चुमिनदा देसों में इलेक्टिसीटी जैसी कोई चीज आई थी जिसमें सबसे फेमस था जापानी पावर हाउस जो की आज पास के देसों को बिजली प्रोवाइड करता था कावेरी डैम से इतनी जादा इलेक्टिसीटी प्रोडियूस होने लगे कि आज पास के सहरों को भी इसका फाइदा मिलने लगा था यही हुआ बड़ी वज़ा है जिससे की बैंगलोरू डेस का सबसे पहला बिजली संपन ने सहर बन गया था जो की फैक्ट भी है तो जैदा कि मैंने काया कि यह लोकेशन रियल है के जिए टेटर टू के डैरेक्टर परसांत नीम सर चाहते तो यह पूरी फिल्म वी एफेक् काम करते थे गोल्ड माइनिंग के लिए साइनाइड का यूज किया जाता था पहले यहां जो आप इस जगह पर इतने बड़े विशालकाय गढ़े देख रहे हो यह फिल्मेकर्स द्वारा नहीं करा गया बल्कि यह माइनिंग करने से ही इतना बड़ा गढ़ा बना है अब स परिषानी का सामना करना परता था तो आप लोगों ने यहां जाना कि केजी अप चेप्टर 2 को बनाने में कितना हाड वर्क लगा है के जान ही लिए जादसे ज्यादा आप लोग सेयर करो ताकि और भी लोगों को पताचल सके कि यह फिल्म कितनी मुश्किलों से बनी है ठें पराध।